जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। तो सबसे पहले एक खुशखबरी आपको दे दूं। खुशखबरी क्या, दुख भरी कहानी भी मैंने ही सुनाई थी, तो खुशखबरी भी वही है कि जो वायरल हो रहा था, अब कितना सत्य था कितना झूठ था उस पर तो हम लोग चर्चा किए ही थे, बहुत सारी चर्चा कि 40 साल उम्र कर दी जाएगी, ये कर दिया जाएगा, वो कर दिया जाएगा। तो आज आयोग की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया कि जो वायरल चीज़ें हैं वो क्या है, गलत है। आयोग की तरफ से ऐसा कुछ दिया नहीं गया है, ऐसी कोई चीज़ें अभी <clears throat> नहीं की जा रही हैं फिलहाल। बाकी जिस तरह से बना था वो तो भाई हर कोई बता, कोई आम आदमी के बनाने के बस के बात तो है नहीं, मामला कहीं वहीं से था। और क्लेरिफिकेशन देने में भी लगभग दो हफ्ते लग गए। होली के आसपास ही ये बात वायरल हो रहा था, होली के आसपास ही ये बातें वायरल हो रही थी, लेकिन तब से सरकार ने कुछ नहीं कहा। लेकिन आज की डेट में सरकार ने कह दिया कि जो मार्केट में व्हाट्सएप में वगैरह में जो चीज़ें चल रही हैं वो भ्रामक है, वो नहीं किया जा रहा है। तो अब चैन की सांस वो लोग ले सकते हैं जो काफ़ी दिन से लगे हुए हैं, किसी वजह से पहले एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे, चालीस फोर्टी ईयर से ज़्यादा जिनकी एज है, तो वो उसके बारे में क्लियरिफिकेशन आयोग की तरफ से आ गया है। चलिए, तो जय हिंद को आज हम लोग दस का दम, दस का दम का आज दूसरा, ये मंडे से क्लास आपकी ऐप पे चलेगी। बाकी आपका निःशुल्क एकलव्य बैच चल ही रहा है, टेलीग्राम पे जो फ्री चैनल चलता है उस पे आपको उसका नोट्स पीडीएफ भेज दिया जाता है। एकलव्य बैच जो है वो आपका निःशुल्क बैच है प्रैक्टिस के लिए, और उसमें एक एकलव्य बैच में एक और आपकी सुविधा के लिए करने जा रहा हूं मैं ये कि जितनी क्लासेस यूट्यूब पे चली हैं, मतलब यूट्यूब पे आज से नहीं काफ़ी दिनों से आपका क्या है, प्रश्नों की फुहार का सीरीज कराया था आपका, ठीक, और भी मैथ्स के बहुत सारी चीज़ें, मतलब जो खास करके प्रैक्टिस वाला है, जो आप लोग की अक्सर शिकायत रहती थी, जो अक्सर आपकी शिकायत रहती थी कि सर यूट्यूब पे हम खोज नहीं पाते हैं, काफ़ी नीचे चला जाता है, ठीक, तो वो सारा मैं भी निःशुल्क एकलव्य बैच में वो सारे क्लासेस में मैं डलवा दूंगा मैक्सिमम, ठीक। बाकी इसमें टेस्टसिरिज ऑलरेडी पड़ा हुआ है, नए नए भी बीच बीच में डाले जाते हैं, तो इसके लिए कोई चार्जेज नहीं है। इसका भी बहुत बेनिफिट आपको मिलेगा अगर आप सिंसियर हैं, ठीक, और सिंसियर नहीं है तब तो कुछ भी डाल दें, जान निकाल के भी रख दें तो मेरी कीमत आप नहीं समझ सकते हैं, उसकी वैल्यू आप नहीं समझ सकते हैं, लेकिन आप सिंसियर हैं तो इसकी वैल्यू आपको पता, वहां जाएंगे तो चलेगी, ठीक है। बहुत सारे टॉपिक वाइज भी पड़े हुए हैं और कंप्लीट सिलेबस पे भी पड़ा हुआ है। तो बस इसके लिए आपको टीचर्स एकेडमी ऐप डाउनलोड करना होता है और कुछ विशेष करने की जरूरत नहीं है।
दूसरा फाउंडेशन बैच एक साइक्लिक ऑर्डर में चला, चलता रहता है, वो इस बार के लिए नहीं है। जिनका थोड़ा सा लॉन्ग टर्म में है, अभी नए हैं, बीएड कर रहे हैं, बीएड कंप्लीट होने वाला या ग्रेजुएशन थर्ड ईयर में और टीचिंग फील्ड में गोल है उनका, इंटरेस्ट है कि उधर जाना है, ठीक, तो वो फाउंडेशन बैच आप आसानी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें नौवीं से लेकर ग्रेजुएशन तक की चाहे चीज़ें टीजीटी, पीजी, टीजीटी हो, पीजीटी हो, एलटी, जीआईसी सब के लिए है। एक नौकरी बैच है, ये तो डिफरेंट, जैसे टीजीटी लेंगे तो अलग करना पड़ेगा, पीजीटी लेंगे अलग करेंगे। इसकी वैलिडिटी करीब दो साल से अढ़ाई साल रहती है, इसकी वैलिडिटी साल भर रहेगी। और एक रिकॉर्डेड बैच तो आपका है ही, रिकॉर्डेड बैच भी चाहें तो आप ले सकते हैं, टेस्टसिरिज का भी ले सकते हैं और साथ ही साथ कोर्स का भी ले सकते हैं, चाहे आप जिस कोर्स में है, UP TGT, PGT, LT, GIC, D triple S B वगैरह सब। बाकी ये दस कदम लाइव जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने आपको बताया ही। <clears throat> चलिए, नहीं एकलव्य बैच है भाई, नहीं शॉर्ट वाला, शॉर्ट वाला शॉर्ट में ही जाता है भाई, तीस तीस सेकंड चालीस चालीस सेकंड का शॉर्ट गया हुआ है। डेली एक चार बजे शॉर्ट चला जाता है, डेली चार बजे टीचर्स एकेडमी चैनल के शॉर्ट वाले में जाएंगे, शॉर्ट फीड में, तो एक ट्रिक डेली डाला जा रहा है। मैं दिखा दे रहा हूं, जैसे ही आप जाते हैं, आप जैसे ही यूट्यूब को ओपन करेंगे, यूट्यूब पे आप ओपन करेंगे, टीचर्स एकेडमी आप जाओगे, टीचर्स एकेडमी को ओपन करोगे, यहां आपको शॉर्ट का दिखेगा। आज ही देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला बताया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला ये बताया है आपको आज, ठीक। तो यहां से आप जा सकते हैं, डेली बस आपको देखना है, <clears throat> डेली आती है, डेली आती है आपकी। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, दस का दम का दूसरा है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका, वृत्त एक माइनस दो से होकर जाता है तथा x अक्ष को तीन जीरो पर स्पर्श करता है, जिस अन्य बिंदु से होकर जाएगा उसका निर्देशांक क्या होगा। मतलब एक वृत्त है हमारा जो एक कॉमा माइनस दो हो सके, एक circle passes through the point one comma minus two and touches x axis and touch x axis at the point three comma zero, touch x axis at the point three comma zero, ठीक। तो वो सर्किल इन चारों में से किस बिंदु से गुजर रहा ये पूछ रहा। वो सर्किल <clears throat> किससे, अरे भाई पहले तो हम सब दिन से इंग्लिश में लाते थे, सब चिल्लाते थे सर हिंदी में लाइए, हिंदी में लाइए, अब हिंदी में लाए हैं तो इंग्लिश का डिमांड हो रहा है। हिंदी इंग्लिश दोनों कर देते हैं तो लिखने की जगह ही नहीं बचती है, बहुत टाइम कंज्यूम होता है। चलिए इंग्लिश में ट्रांसलेट कर तो दे रहा हूं, जल्दी से एक बार बताइए।
अभी नहीं, जुलाई में, नवंबर दिसंबर तक emrs का एग्जाम होगा। जुलाई में तीस हजार के आसपास वैकेंसी की बात है। emrs का चालीस हजार आना था, पिछले साल दस हजार का आया है, तीस हजार अभी और आना है इस साल। <clears throat> बी नंबर पहले का बी। तो चलिए, तो सर्किल कह रहा है क्या कि x square plus y square, यही करना पड़ेगा और कोई उपाय है नहीं। Two f y plus g square बराबर जीरो। क्यों? क्योंकि एक्स एक्सिस को टच कर रहा था, एक्स एक्सिस को टच करने का कंडीशन क्या है, c is equal to g square. Pass किससे कर रहा, थ्री कॉमा जीरो से, तो nine plus six g plus g square, g square is equal to zero, तो जी की वैल्यू कितनी, माइनस थ्री हो गई। ठीक, जी की वैल्यू रख दें हम। अब किससे कर रहा, वन कॉमा माइनस टू से, तो वन प्लस फोर, जी की वैल्यू माइनस थ्री रखेंगे तो minus six x one, two f y की वैल्यू माइनस टू और जी स्क्वायर कितना, nine is equal to zero, तो नौ चार तेरह एक चौदह आठ, आठ बराबर फोर एफ, तो एफ की वैल्यू कितनी, टू हो गई। तो एफ की वैल्यू टू, तो सर्किल का क्या इक्वेशन मिला, x square plus y square minus six x plus four y और प्लस नाइन बराबर जीरो। अब किस बिंदु से गुजर रहा, तो माइनस पांच रखेंगे तो पच्चीस चार उनतीस नहीं होगा, दो माइनस पांच रखेंगे तो दो माइनस पांच होगा, दो दूना चार प्लस पच्चीस माइनस बारह माइनस बीस प्लस नौ, पच्चीस चार उनतीस, ये भी नहीं हो रहा है, गलत। पांच माइनस दो रखेंगे तो पच्चीस प्लस चार माइनस दस माइनस आठ प्लस नौ, कोई नहीं सेटिस्फाई कर रहा है क्या जी? आ, अच्छा छः है ना, छः पच्चीस तीस आ जाएगा, तीस। तो ये ऑप्शन नंबर सी पच्चीस चार उनतीस नौ अड़तीस तीस आठ अड़तीस, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। सी नंबर सी सही है, बी नहीं सी वाला, बी नहीं सी वाला, और कोई इसमें शॉर्टकट लगा नहीं सकता, मजबूरी है, हमें करना ही पड़ेगा, हिट एंड ट्रायल मेथड ही लगाना पड़ेगा, क्योंकि एक सर्किल तो बहुत सारे बिंदु से गुजरता है, तो सर्किल का इक्वेशन निकाल करके फिर हमें सेटिस्फाई करना पड़ेगा कौन सा बिंदु उसको संतुष्ट कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही है हमारा। <clears throat> हाँ सी सही है, सी सही है, सी नंबर। <clears throat> जल्दी से एक बार बताइए, क्लियर है, समझ गए सब लोग, या कोई दिक्कत है, कोई आपत्ति है तो जल्दी से दर्ज कराएं, जल्दी से बताया जाए।
क्वेश्चन नंबर दो, दिखा दिखाया सवाल बहुत बार पहले भी करा चुके हैं, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है ये सवाल आपका। यदि एक्स वाई जेड एक समानांतर श्रेणी में है तथा tan inverse x, tan inverse y, tan inverse z भी समानांतर श्रेणी में है तो क्या होगा? X बराबर y बराबर z, to x बराबर थ्री वाई बराबर six z, six x plus three, six x बराबर थ्री वाई बराबर टू जेड, सिक्स एक्स बराबर फोर वाई बराबर थ्री जेड। ये बदल रूप अपना बदल बदल के कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है आपसे। कह रहा है if X Y Z are in AP, समानांतर श्रेणी मतलब क्या हो गया, एपी हो गया। तो X Y Z are in AP and tan inverse x, tan inverse y, tan inverse z also in AP, also in X Y Z भी एपी में है, tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z भी एपी में है। तो इन चारों में से कौन सा सही होगा जल्दी से बताएं, एकदम याद होगा, बहुत बार एग्जाम में आया हुआ सवाल है, एक बार नहीं कई कई बार आया हुआ है। <coughs> जल्दी से ए ए ए, हाँ इनका इसका सबका रटा हुआ है एकदम। क्या ए A B C A X Y Z A P में, तो X Y Z A P में है, यानी कि एक्स प्लस जेड बराबर हमारा टू वाई और tan inverse x plus tan inverse Z बराबर भी टू टेन इनवर्स वाई हमारा दोनों। तो यहाँ टेन इनवर्स क्या हो जाएगा, tan inverse tan inverse x plus z upon one minus x z और टू टेन इनवर्स वाई का tan inverse two y upon one minus y square. तो एक्स प्लस जेड बराबर वन माइनस एक्स जेड और tan inverse sorry two y बराबर वन माइनस वाई स्क्वायर। तो ये और ये कैंसिल, इसका मतलब वाई स्क्वायर बराबर एक्स जेड, वाई स्क्वायर बराबर क्या आ गया एक्स जेड। इसका मतलब क्या हो जाएगा x Y Z G P में, ठीक। तो y square X Y Z A P में भी है और x Y Z G P में भी है। तो कोई भी तीन नंबर एपी जीपी दोनों में कब हो सकता है, जब दोनों बराबर हो। ऐसे हम लोग क्या जानते हैं कि एएम जो होता है वो हमेशा जीएम से ज्यादा होता है, ठीक। अर्थमेटिक मीन हमेशा ज्योमेट्रिक मीन से ज्यादा होता है। एएम जीएम के बराबर होने के लिए क्या चाहिए, नंबर्स का इक्वल होना जरूरी है, समान होना। तीन नंबर एपी में भी हो और जीपी में भी हो, ऐसा तभी संभव हो सकता है जब वो तीनों बराबर हो, जब वो तीनों क्या हो, बराबर हो हमारा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही है हमारा। एकदम V L Maurya ji, D D, DP maths classes, Amarjeet Verma, Sanjay Rajput, Shiv Kumar maths एकदम सही, महेंद्र सिंह जी एकदम सही, एकदम सही सबका। एक बार तब तक लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर डालें। एक तो बहुत बड़ी जो चिंता थी आप लोगों की, बहु, आप में से बहुतों की, वो आपका हट गया है। आज आयोग की तरफ से नोटिफिकेशन आ गया है, ठीक, कि जो जैसा था फिलहाल अभी वही चलेगा, अभी उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। एग्जाम आपका सितंबर लास्ट या अक्टूबर फर्स्ट वीक तक होने की संभावना है यूपीटी, टीजीटी और पीजीटी का। चलिए, यदि f of x d x बराबर साई एक्स है, ठीक, तो इंटीग्रेशन ऑफ एक्स पर power five f of x cube d x किसके बराबर है? ठीक, यदि f of x d x बराबर साई एक्स है तो इंटीग्रेशन ऑफ एक्स पर power five f of x cube d x इनमें से किसके बराबर है, ये आपको बताना है। जल्दी से एक बार बताइए, जल्दी से एक बार बताएं। यूकेएलटी में मैथ फिजिक्स दोनों आता, मैथ्स का सिलेबस तो काफी कम कर दिया गया है आपका। लास्ट ईयर से यूकेएलटी का मैथ्स का सिलेबस काफी कम किया है, लेकिन फिजिक्स भी उसमें पूछा जाएगा। इसी वीडियो खोजेंगे तो यूकेएलटी का फिजिक्स और मैथ्स दोनों का सिलेबस आपको मैंने बताया, फॉर्म भरा जा रहा है। <clears throat> एक बार चलिए कल फिर से बता देंगे। जल्दी जल्दी से एक बार बताइए क्या होगा इसका आंसर। देखें कौन बताते हैं, किनका दिमाग तेजी से चलता है। बड़ा अच्छा सवाल है, कठिन तो नहीं है लेकिन अच्छा सवाल है। देखें कौन बताते हैं भाई, क्या कह रहा है। एफ ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन साई एक्स है तो एक्स पर power five f of x cube का इंटीग्रेशन क्या होगा? एफ ऑफ एक्स क्यूब का इंटीग्रेशन क्या होगा? एक आंसर आया है एक भाई से, संजय राजपूत जी का, संजय राजपूत जी का आया है। लक्ष्मी चौहान जी बी, लेकिन भाजपा और कांग्रेस बन गया है, एक ने सी कहा है, एक ने बी कहा है। अब सपा बसपा भी आ जाए तब फिर मैं बताऊं। सर आपके स्टाफ लोग सही से बात नहीं करते, ऐसा तो नहीं होना चाहिए भाई। हाँ एक आध स्टाफ हो सकता है अपनी मेहरारू से झगड़ के आया हो तो कुछ गड़बड़ किया हो, लेकिन ऐसा तो नहीं है भाई। अगर ऐसी बात है तो कॉल करके अभी क्लास के तुरंत बाद आप कॉल कीजिएगा, मैं यहीं रहूंगा तुरंत दो मिनट के अंदर, ठीक। और उन स्टाफ का नाम बता दीजिए, कौन किसकी मजाल हो गई जो आपसे सही से बात नहीं किया है, तो फिर मैं उसका भी खैर करता हूं। खैर बीन देखिए क्या होगा, क्या दिया हुआ है कि f of x d x का इंटीग्रेशन आपका क्या है, साई एक्स है। पूछ क्या रहा है हमसे, x पर power five f of x cube d x क्या होगा, यही है ना शायद। हाँ, तो यहां पर क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं आप x cube into x square f of x cube d x. X cube को हमने क्या माना, जेड माना, तो एक्स स्क्वायर डी एक्स बराबर क्या आ जाएगा, डी जेड बाई थ्री आ जाएगा। इसका मतलब ये आई जो हो गया वो कितना, एक्स क्यूब यानी जेड एफ ऑफ जेड और डी जेड बाई थ्री। अब वन बाई थ्री तो आप बाहर ले सकते हैं। अब इसमें क्या लगा दें, इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स लग सकता। क्या लगेगा, इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स लगेगा, खंडशः समाकलन। तो वन बाई थ्री क्या हो जाएगा, f of z f of z minus f of z d z by d z d z और इस पूरे का इंटीग्रेशन, यही तो होता है। ये हमारा क्या हो गया, सेकंड फंक्शन लिया है, इसको क्या लिया है, फर्स्ट फंक्शन। तो बाई पार्ट्स में क्या होता है, first function into integration of second function minus फिर integration of second function, first function का डिफरेंशिएशन और इन दोनों के प्रोडक्ट का, इन दोनों के प्रोडक्ट का इंटीग्रेशन हमारा। तो ये क्या मिल जाएगा, one by three z f psi z psi z minus क्या हो जाएगा, integration of f of z का साई जेड ही हमारा और डी जेड, ये क्या हो गया d z, one by three इसमें भी आ जाएगा। लेकिन आंसर इस फॉर्म में नहीं दिया, आंसर फिर एक्स के फॉर्म में दिया। तो जेड की जगह क्या था, एक्स क्यूब था, तो one by three x cube psi x cube minus one by three psi x cube और जेड की डी जेड की जगह three x square d x, तो ये थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, तो one by three x cube psi x cube minus integration of psi x cube into x square d x. ये हमारा एक्स के फॉर्म में क्या आएगा, फाइनली आंसर आएगा। अब इसको देखें तो किस वाले में है, वन बाई थ्री ब्रैकेट में x cube three x square, तो ये तो गलत हो गया हमारा, ये भी गलत हो गया इस वाले में। Option number C, option number C जो होगा one by three x cube psi x cube minus x square psi x cube d x हमारा, यही आपका क्या आंसर। एक बार इसको देख लीजिए पूरा सा, थोड़ा सा है अलग टाइप का सवाल, कठिन तो नहीं है लेकिन थोड़ा अलग जरूर है। जल्दी से एक बार बताइए, समझ गए या कोई दिक्कत है? <clears throat> क्लियर है सबका?
मैंने अंदर नहीं, वन बाई थ्री खाली पहले स्टेप में होगा, दूसरे में नहीं होगा। दूसरा वाला वन बाई थ्री जब जेड को एक्स में बदलेंगे तो वो कट गया है। एक्स को क्लियर है सबका, समझे या कोई डाउट है जल्दी से एक बार बता दें प्लीज। एक बार पूरा एक बार देख लीजिए, कहीं कोई डाउट है तो उसको पूछ लीजिए। सी नंबर है, जल्दी से बताएं, जल्दी से आदेश करें तो फिर आगे चलें। सी नंबर है, क्लियर है, नरेंद्र जी का क्लियर है, एम एम मिश्रा जी का भी क्लियर है। चलिए धन्यवाद, <clears throat> अगले सवाल की ओर बढ़ें। ये तो कर ही देंगे। Limit x tends to zero one minus cos two x into three plus cos x upon x tan four x किसके बराबर है? माइनस एक बटा चार, एक बटा दो, एक और दो। जल्दी से बताएं क्या होगा चौथे नंबर का। <clears throat> चौथे नंबर का जल्दी से बताया जाए क्या होगा। <clears throat> क्वेश्चन नंबर फोर्थ, एकदम आसान सा सवाल, अगर आपको ट्रिक सारा याद है, सारा कॉन्सेप्ट पता है, तुरंत आप इसको बताएंगे, बिना पेन पेपर के भी बता सकते हैं। जल्दी से बताया जाए चौथे का क्या होगा answer. Question number fourth, Maurya ji कहां हो? <clears throat> तो इसमें एक फार्मूला ये हमारा, एक क्या होता है, एक फार्मूला आपको ट्रिक बताया है कि x अल्फा को अप्रोच करने पे f ऑफ x अगर जीरो को अप्रोच करे तो limit x tends to alpha one minus cos f of x upon f of x का जो स्क्वायर होता है वो कितना, एक बटा दो के बराबर। और limit x tends to alpha tan f of x upon f of x करेगा तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। तो उसी कॉन्सेप्ट को लगा लें तो limit x tends to zero one minus cos two x है तो नीचे टू एक्स का स्क्वायर चाहिए, एफ ऑफ एक्स वाला काम ये कर रहा है नहीं तो ऊपर और नीचे गुणा कर दिया। एक्स टेन फोर एक्स है तो नीचे भी फोर एक्स चाहिए, नहीं था तो मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया और थ्री प्लस कॉस एक्स हो गया, काम बन गया हमारा। तो इसका लिमिट कितना, एक बटा दो, इसका लिमिट कितना आ जाएगा one, four x x two x square cut गया, यहां एक्स की जगह जीरो रखेंगे, थ्री प्लस वन फोर और इसका कितना वन, कितना हो जाएगा दो, एक से दूसरे स्टेप में इसका आंसर आ जाएगा चौथे का ऑप्शन नंबर डी। समझ में आई बात सबको?
या कोई दिक्कत है जल्दी से एक बार बताएं। मतलब ये तो हमने समझाने के लिए इतना फार्मूला लिखा, आपको बस पहला स्टेप करना, दूसरे स्टेप में इसका आंसर हाजिर हो जाएगा। सेकेंड स्टेप में इसका आंसर हाजिर हो जाएगा। बी नहीं डी, डी, डी नंबर। हाँ, वन माइनस कॉस टू एक्स वाले का जब फोर एक्स स्क्वायर से गुणा भाग करेंगे तब एक बट्टा दो, tan four x by four x भी वन आएगा। और थ्री प्लस कॉस एक्स, इसको तो कोई समस्या ही नहीं है, जीरो बाई जीरो करने में इसका कोई योगदान ही नहीं था, तो यहां तो डायरेक्ट फोर आ जाएगा हमारा। ऐसा नहीं मतलब कितना जल्दी कर सकते हैं ये भी इंपॉर्टेंट है, आना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, कितना जल्दी कितना फास्ट कर ले जाते हैं ये भी बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है आपके। चलिए डी पांचवें नंबर सवाल की ओर बढ़ें। कथन फर्स्ट, समाकलन पाई बाई सिक्स से pi by three d x one plus root tan x का मान पाई बाई सिक्स है। कथन दो, ए से b f of x d x बराबर a to b f of a plus b minus x d x होता है। तो कथन एक सत्य है, कथन दो सत्य है, कथन दो कथन एक की सही व्याख्या है। कथन एक सत्य है, कथन दो सत्य है, कथन दो कथन एक की सही व्याख्या नहीं है। सी कथन एक सत्य है, कथन दो असत्य है, कथन एक असत्य है, कथन दो सत्य है हमारा। जल्द इस बताएं तो पांचवें का क्या होगा, देखें कौन बताते हैं। उमेश प्रजापति जी ने पांचवें का ए बताया है, उमेश प्रजापति जी ने पांचवें का ए बताया है। और लोग भी देखें कौन बताते हैं भाई। पांच, अरे यही गलत है, यही जब गलत हो गया तो चौथे ही आएगा, चौथा ही आएगा भाई हमारा डी नंबर। पांचवें का डी होगा नहीं, यही तो गलत है मेरे भाई। पाई बाई सिक्स से pi by three one upon one plus root tan x d x करेंगे तो इसका आएगा pi by three minus pi by six by twelve, मतलब पाई बाई ट्वेल्व आएगा। क्या आएगा? पाई बाई ट्वेल्व आएगा। लेकिन दिया क्या है? <clears throat> पाई बाई सिक्स दिया हुआ है, तो गलत है ना भाई। तो पहला ही गलत है, बाकी तो आगे पीछे कुछ चेक करने की जरूरत है ही नहीं। चौथा में ही पहला एक गलत दिया है, पहले में भी कह रहा पहला सत्य, दूसरा सत्य, दूसरे में भी कह रहा, तीसरे में भी कह रहा हमारा, ठीक। पाई बाई फोर नहीं भाई, पाई बाई ट्वेल्व। क्या होता है कॉन्सेप्ट कि f of a f of x F of x plus f of a plus b minus x बराबर वन हो, तब उस केस में a से b f of x d x का जो इंटीग्रेशन होता है b minus a by two, ठीक, क्या होता है, b minus a by two होता है हमारा। तो क्या यहां हो जाएगा, तो, तो यहाँ f ऑफ x कितना दिया है, f ऑफ x दिया है one upon one plus root ten x, one upon one plus root ten x. A का मान पाई बाई सिक्स है, b का मान पाई बाई थ्री है, तो a प्लस बी तो पाई बाई टू हो जाएगा हमारा, ठीक। तो f of x plus f of a plus pi by two minus x करेंगे तो one plus root ten x और ये हो जाएगा one upon one plus root ten pi by two minus x हो जाएगा, यानी कि कॉट एक्स हो जाएगा। तो ये हो जाएगा one, one plus root ten x और ये रूट कॉट एक्स ऊपर जा करके टेन, तो root ten x upon root ten x plus one आ जाएगा। तो ऐड करेंगे तो वन ही आएगा ना। तो f of x plus f of a plus b minus x बराबर वन आना है हमारा, ठीक। तो क्या होगा answer, b minus a by two यानी कि पाई बाई ट्वेल्व होगा, यानी कि क्या होगा, पाई बाई ट्वेल्व होगा हमारा। <clears throat> चलिए, तो क्या है आंसर जो है आपका डी वाला, यही जब गलत हो गया तो बाकी ये सही है, ये वाला गलत है, ये स्टेटमेंट सही है। ये तो प्रॉपर्टीज होता ही है कि ए से b f of x d x करें, चाहे ए से b a f of a plus b minus x करें, दोनों का इंटीग्रेशन सेम ही होता है हमारा। तो फर्स्ट वाला गलत है और सेकंड वाला सही है, यानी क्या ऑप्शन नंबर डी। कथन statement one is false, बस स्टेटमेंट टू इज ट्रू। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें। दीर्घवृत्त एक्स स्क्वायर बटे सोलह प्लस वाई स्क्वायर बटे नौ की नाभियों से होकर जाने वाले वो वृत्त जिसका केंद्र जीरो कॉमा तीन है का समीकरण, मतलब क्या कह रहा है, equation of circle, equation of circle whose center at the point 0 comma 3 and passes through foci of the ellipse, passes through foci of the ellipse। मतलब क्या, उस सर्किल का इक्वेशन बताना है जिसका सेंटर जीरो थ्री पे है और वो पास किससे कर रहा है, इस एलिप्स के फोकस से, इस एलिप्स के फोकस से पास कर रहा हमारा। तो आंसर क्या है, X square plus Y square minus six Y minus seven, X square plus Y square minus six Y plus seven, X square plus Y square minus six Y minus five है और X square plus Y square minus six Y plus five है। एकदम आसान सा सवाल, जल्दी से बताएं क्या होगा। सर्किल और एलिप्स दोनों मिक्स हो गया है। अलका कुमारी जी डी बता रही हैं, जल्दी से एक बार बताएं क्या होगा question number six. Question number six का आंसर जल्दी से बताया जाए। क्वेश्चन नंबर, तो सबसे पहले क्या इसका फोकस निकालना होगा। फोकस तो इसेंट्रिसिटी का फार्मूला कितना, B square A square E square sorry one minus E square. क्यों? क्योंकि ए स्क्वायर हमारा सोलह है और बी स्क्वायर नौ है, तो क्या है ए बी से ज्यादा है, तो ए बी से ज्यादा तो इसेंट्रिसिटी निकालने का यही सूत्र तो होता है। तो बी स्क्वायर कितना है नौ, सोलह वन माइनस ई स्क्वायर, तो ई स्क्वायर बराबर एक माइनस नौ बटे सोलह, यानी ई का मान कितना हो गया रूट सात बटे चार। तो फोकस की बात करें तो फोकस कितना होता है, plus minus A E comma zero आएगा, इसका मतलब plus minus root seven comma zero. तो कौन सा सेंटर तो सबका जीरो तीन है, रूट सेवन कॉमा जीरो यही तो होगा, जीरो सात ये जीरो ये जीरो माइनस सात, ऑप्शन नंबर ए फर्स्ट वाला ही सही है, छठे का ऑप्शन नंबर ए। फोकस एक रूट सेवन जीरो आएगा, दूसरा माइनस रूट सेवन जीरो आएगा, तो बस यही देखना है। सेंटर तो जीरो तीन इसका भी है, इसका भी है, इसका भी है, इसका भी है, बस देखना रूट सेवन जीरो को कौन सेटिस्फाई करता है, तो रूट सेवन जीरो को केवल यही सेटिस्फाई कर रहा और तो कोई सेटिस्फाई कर ही नहीं रहा हमारा। <clears throat> उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे, याद आ गया होगा सबको। बहुत सारी चीजें हमने देख लिया, रिवीजन हो गया हमारा। इसेंट्रिसिटी क्या निकालते हैं, फोकस कैसे निकालते हैं, सारी चीजें। <clears throat> हाँ एकदम सही है। VL Maurya ji, Shashikant Sharma ji, Mahendra Singh ji, DPD maths classes, Aradhya pro, Aruna Singh, Lakshmi Chauhan, एकदम एकदम सही। चलिए, एक बहुविकल्पीय परीक्षा में पांच प्रश्न हैं। एक बहुविकल्पीय परीक्षा में पांच प्रश्न हैं, प्रत्येक प्रश्न के तीन वैकल्पिक उत्तर हैं। प्रत्येक प्रश्न के तीन वैकल्पिक उत्तर है जिसमें से केवल एक सही है, जिसमें से केवल एक सही है। एक विद्यार्थी द्वारा केवल अनुमान से, मतलब उसे आता नहीं है, बस तुक्का लगा रहा है, ठीक, तुक्के लगाने में विद्यार्थी एक्सपर्टे होते हैं, तो अनुमान से चार या उससे अधिक प्रश्नों की सही उत्तर देने की प्रायिकता क्या होगी? ठीक है, मतलब चार विकल्प वाला नहीं है हमारा, तीन ही, एक क्वेश्चन का तीन ही अल्टरनेटिव है हमारा, तीन ही विकल्प है हमारा, तीन ही ऑप्शंस दिए हैं। तो गेस कर करके कोई बच्चा चार या चार से ज्यादा आंसर सही करता है, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है? तो सिलेक्ट होने की प्रोबेबिलिटी है भाई पचहत्तर परसेंट तो करे दे रहा है, पचहत्तर परसेंट में तो काम चल ही देता है। अरे अनीश जी बताया तो सितंबर लास्ट या अक्टूबर फर्स्ट वीक में होने की पॉसिबिलिटी है आपकी। अब ये सारे सवाल आप 20 जून के बाद करें तो ज्यादा अच्छा रहे, अभी सब सरकार बनाने में व्यस्त हैं। जल्दी से बताइए सातवें नंबर का क्या होगा? प्रायिकता का सवाल है, प्रोबेबिलिटी का है। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन समझ गए होंगे। देखें कौन बताते हैं सही सही इसका आंसर। जल्दी से बताए। सातवें का सी नंबर, सचिन यादव जी ने सातवें का सी दिया है। <clears throat> और लोग भी जल्दी से बताएं। हाँ, हाँ। सातवें का option number C Sachin Yadav ji ने दिया है। तो यहां पर क्या है, पांच प्रश्न है। हमें क्या, एक प्रश्न के सही होने की प्रायिकता कितनी, एक बटा तीन। अगर कोई उत्तर देता है तो सही, तीन ही उत्तर है तो एक बटा तीन। तो सही नहीं होने का कितना, दो बटे तीन। सही नहीं होने का क्या हो जाएगा, दो बटे तीन हमारा। अब कह रहा क्या, पांच में से चार प्रश्न का सही हो तो पावर चार और दो बटा तीन पर पावर एक। चार या उससे अधिक कह रहा, मतलब चार सही और पांच का पांचों सही हो हमारा, तो five C five one by three पर पावर फाइव, तो फाइव सी फोर कितना, फाइव गो तीन बटे पांच, फाइव एक तीन बटे पांच, पांच दूना दस एक ग्यारह, ग्यारह बटे तीन पर पावर पांच, ऑप्शन नंबर सी। पांचवें का क्या, बी नहीं महेंद्र सिंह जी, सी नंबर। क्या होता, बहुत ज्यादा जब ट्रायल हो हमारा तो हम लोग क्या पढ़ते हैं कि यदि नंबर ऑफ ट्रायल्स जो हो, नंबर ऑफ ट्रायल्स कितना हो, एन हो हमारा, ठीक। सक्सेस प्रोबेबिलिटी जो हो, success probability in one trial, one trial कितना, पी, और unsuccess probability, probability in one trial, one trial कितना हो, क्यू हो हमारा, तो क्या होता है, success probability, probability of exactly R times, exactly R times, क्या सूत्र होता है बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी का, क्या होता है, एन सी आर पी पर पावर आर इंटू क्यू पर पावर एन माइनस आर, यही सूत्र होता है हमारा। मतलब कि क्या, यदि प्रयोग को एन बार किया जाए, यदि प्रयोग को क्या एन बार किया जाए, प्रयोग को एक बार करने पे सफलता की प्रायिकता पी हो और असफलता की प्रायिकता मतलब सफल ना होने की प्रायिकता क्यू हो, ठीक। तो ठीक आर बार सफल होने की प्रायिकता का जो सूत्र है हमारा वो क्या कह रहा है, N C R into P पर पावर आर इंटू क्यू पर power N minus R, N C R into P पर पावर आर इंटू क्यू पर पावर एन माइनस आर, यही सूत्र हमने लगाया। पांच प्रश्न है तो नंबर ऑफ ट्रायल्स तो पांच हो गया, पांच बार उत्तर दे रहा, पांच बार प्रयोग कर रहा हमारा, तो नंबर ऑफ ट्रायल्स तो पांच है, ठीक, प्रयोगों की संख्या पांच है। अब एक प्रश्न का तीन विकल्प है हमारा, तो अगर तुक्का लगाएगा तो उसके से, तीन में से कोई एक ही तो सही है, तो सही होने की एक क्वेश्चन के तुक्का लगा के सही होने की प्रायिकता एक बटा तीन, तो गलत होने की प्रायिकता कितना, दो बटा तीन हमारा, ठीक। तो P का मान एक बटा तीन और Q का मान दो बटे तीन। अब यहां कह रहा चार या उससे अधिक बार, मतलब पांचों प्रश्न का उत्तर दे रहा है वो, तो चार या उससे ज्यादा सही हो उसका आंसर, सही होने की प्रायिकता पूछ रहा, लेकिन अनुमान से जान नहीं रहा है। अगर जान रहा है तब तो उत्तर देगा तो उसके सही होने की प्रोबेबिलिटी वन होगी हमारी, लेकिन पांचों क्वेश्चन का उत्तर जो देता है वो अनुमान से ही दे रहा, तुक्का ही लगा रहा है वो। तो five C four, one by three पर पावर फोर, टू बाई थ्री, चार बार सफल, एक बार असफल। अब यहाँ पांच के पांचों बार सफल हमारा, तो five C five, one by three पर पावर फाइव, इसी को सिंप्लीफाई कर दिया तो eleven upon three to the power five, इसलिए हमने आंसर बताया। थोड़ा क्लियर है, समझ गए सब? प्रोबेबिलिटी हमेशा थोड़ा सा परेशान करता है, बहुत ज्यादा तो नहीं, लेकिन कुछ सवाल इसके परेशान जरूर करते हैं। ये, ये हो गया परमुटेशन कॉम्बिनेशन हो गया, डिटर्मिनेंट्स हो गया, इंडिफिनिट इंटीग्रेशन हो गया आपका। <coughs> जल्दी से बताएं भाई, सब लोग का क्लियर है या कोई डाउट है किसी को? धनंजय कुशवाहा जी का तो क्लियर हो गया। दो चार लोग और बता दीजिए भाई, गवाह बने रहिए, नहीं तो आप लोग कभी कभी मतलब एकदम दिल तोड़ देते हैं, कहते हैं आप दो चार लोग को देख के आगे बढ़ जाते हैं सर, हम लोग पे ध्यान ही नहीं देते हैं। अपनी गलती नहीं देखेंगे कि साथ साथ में ही चलें, पंद्रह बीस मिनट बाद आप करेंगे तो हम कब तक इंतजार करेंगे कि सब लोगों ने दिया कि नहीं दिया। <clears throat> चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ें।
एक त्रिभुज जिसकी भुजाओं के मध्य बिंदु का निर्देशांक जीरो एक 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 तथा एक जीरो है के अंतः केंद्र का एक्स निर्देशांक क्या होगा? ठीक है, मतलब क्या कह रहा है कि mid point of sides of a triangle, mid point of sides of a triangle are zero one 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 and one three, then x coordinate of in centre of the triangle. ठीक, तो ट्रायंगल के इन सेंटर का अंत केंद्र का एक्स कोऑर्डिनेट, एक्स निर्देशांक कितना होगा, ये आपसे पूछ रहा है। जल्दी से बताइए, जल्दी से एक बार बताएं क्या होगा। आठवें नंबर का देखें कौन बताते हैं, कितना तेज करवाया हुआ, ये भी कई बार सवाल है, तुरंत का है, बहुत थोड़ा सा कैलकुलेशन है लेकिन बहुत ज्यादा लेंदी नहीं है। जल्दी से बताएं क्या होगा। डेली टीचर्स एकेडमी के शॉर्ट वाले में डेली एक ट्रिक फीड हो रहा, मतलब जा रहा है, ठीक है, तो उस ट्रिक को कॉपी में जरूर नोट करें। एग्जाम तक आपको कम से कम 300 से 400 ट्रिक रहेगा, लेकिन वो ट्रिक खाली लिख करके भूल नहीं जाइएगा। एक सवाल मैं कराता हूं, दो चार सवाल खुद से लिख करके उसको आदत में लाने का प्रयास करेंगे, क्योंकि ट्रिक जितना जल्दी समझ आपको आता है, जितना तेजी से याद होता, उतना जल्दी आप भूल भी जाते हैं। इसलिए कॉपी में ये नहीं कि आपके मोबाइल में पड़ा रहे, तो मोबाइल में और भी कर्म कुकर्म बहुत सारे रहते हैं, ठीक, तो उसके चक्कर में जरा ना तो उसको कॉपी में जरूर नोट कर लीजिएगा, थोड़ा सा ये काम होगा और एक एक करके आपको थोड़ा सा इजी भी होगा करने में। <clears throat> तो मिड पॉइंट है, तो ट्रायंगल ये है आपका, ये ट्रायंगल ए बी और सी, इसका एक का मिड पॉइंट हमारा कितना दिया है, जीरो एक दिया है। एक मिड पॉइंट कितना दिया है, एक एक दिया है, और एक मिड पॉइंट कितना दिया है, एक जीरो दिया है। तो अब अगर हम वर्टिसेस का कोऑर्डिनेट निकालें तो इसका कोऑर्डिनेट कैसे निकालते हैं, क्या ट्रिक बताया था, इन दोनों को जोड़ के इसको घटा दीजिए, तो एक प्लस एक दो माइनस जीरो दो, जीरो प्लस एक एक, एक माइनस एक जीरो। बी का निकालेंगे तो one plus zero one, one minus one zero, zero plus one one, one minus one zero, ये हो गया। और सी का जब निकालेंगे तो जीरो प्लस एक एक, एक माइनस एक जीरो, और एक प्लस एक कितना दो, ठीक। तो ये हमारा क्या हो गया, वर्टिसेस का कोऑर्डिनेट। अब इसके लेंथ की बात करें तो ये लेंथ हमारा दो, ये लेंथ भी हमारा दो, और ये लेंथ कितना टू रूट टू।
इसके इसके बीच का डिस्टेंस दो, इसके इसके बीच का भी डिस्टेंस दो, और इसके इसके बीच का डिस्टेंस कितना, टू रूट टू हो गया। अब इन सेंटर का क्या सूत्र याद करिए, इन सेंटर का सूत्र क्या होता था कि अगर ए बी और सी है, ए का कोऑर्डिनेट x one Y one है, बी का कोऑर्डिनेट x two y two है, सी का कोऑर्डिनेट x three y three है, ये ए है, ये बी है और ये सी है। तो इन सेंटर क्या होता था, A x one plus B x two plus C x three upon A plus B plus C, और A y one plus B y two plus C y three upon A plus B plus C होता था हमारा। ठीक, ये हमारा क्या इन सेंटर निकालने का फॉर्मूला होता है। तो यहां जब इसी को निकालेंगे तो इसका इन सेंटर का एक्स कोऑर्डिनेट बस निकालना है। तो क्या करेंगे, हर लेंथ को सामने वाले एक्स कोऑर्डिनेट से, तो दो गुना दो चार प्लस जीरो प्लस जीरो और दो प्लस दो चार, four plus two root two, बस यही चाहिए हमारा। वाई कोऑर्डिनेट से कोई मतलब है नहीं। तो दो बटे दो प्लस रूट दो, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दें तो two minus root two upon four minus two, ये दो से दो भी कट जाएगा, यानी कि कितना, आठवें का ऑप्शन, हाँ एकदम सही है, टू माइनस रूट टू। प्रवेश प्रवेश मानस्वी जी ठीक, लक्ष्मी चौहान जी ठीक, धनंजय कुशवाहा एकदम सही, मानवेंद्र यादव जी लोचा कर दिए हैं, एम एम मिश्रा ठीक, तो ऑप्शन नंबर बी हाँ एकदम सही है। समझ गए सब लोग, ये जरूर याद रखिएगा, बड़ा आसान सा तरीका होता है। क्या होता है कि अगर ट्रायंगल का मिड पॉइंट अगर कहीं दिया हुआ हो ए बी सी, ये मान लीजिए डी इसका मिड पॉइंट है, ई इसका मिड पॉइंट है, एफ इसका मिड पॉइंट, ये दोनों बराबर, ये और ये दोनों बराबर। अब हमारा डी दे दिया है मान लो अल्फा वन बीटा वन, ई दे दिया है अल्फा टू बीटा टू और एफ दे दिया है alpha three beta three, beta three मतलब क्या है, त्रिभुज के भुजाओं का मध्य बिंदु दे दिया है और त्रिभुज का शीर्ष निकालना है। तो एकदम ऐसे हम इक्वेशन बना के करेंगे तो कम से कम मतलब आठ नौ इक्वेशन बनाना पड़ता है तब वैल्यू निकलता है। उतना कुछ नहीं करना, ए निकालना है तो इन दोनों को जोड़ करके जो निकालना है उसके सामने वाले घटाना है, बाकी दोनों को जोड़ देना है। तो alpha two plus alpha three minus alpha one, beta two plus beta three minus beta one. C निकालना है तो सी के सामने वाला ये है तो ये घटेगा, ये दोनों जुड़ जाएगा, alpha one plus alpha two minus alpha three comma beta one plus beta three minus sorry beta one plus beta two minus beta three. और बी निकालना है आपको तो इन दोनों को जोड़ के ये घटा दीजिए, alpha one plus alpha three minus alpha two, beta one plus beta three minus beta two. जो वर्टेक्स निकालना उसके सामने वाले को माइनस करते हैं, बाकी दोनों को ऐड करते हैं, मतलब तुरंत आपका वर्टेक्स का कोऑर्डिनेट निकल जाता है। उसके बाद जो करना चाहें, जो पूछा जा रहा है वो आप बता देंगे। प्रॉपर वे में करेंगे तो काफी लंबी समय लगेगा आपको। <clears throat> अरे बाप रे बाप। चलिए अगले सवाल की ओर चलें। Ninth, x plus one x to the power two by three minus x to the power one by three plus one minus x minus one x minus x पर power one by two whole power ten के प्रसार में x से स्वतंत्र पद क्या है, मतलब x से इंडिपेंडेंट टर्म की वैल्यू क्या है ये पूछ रहा है। इस बाइनोमियल में x से इंडिपेंडेंट टर्म की वैल्यू कितनी है वो आपसे पूछी जा रही है। जल्दी से बताएं क्या होगा, x से इंडिपेंडेंट कौन सा टर्म है, <clears throat> x से इंडिपेंडेंट इसमें कौन सा टर्म है ये आपसे पूछा जा रहा है। जल्दी से बताया जाए, देखें कौन बताते हैं तुरंत। ओहो, ये ना हुआ। अब यहां देखिए इतना इतना खतरनाक है, ऐसे तो हम डायरेक्ट तो इंडिपेंडेंट, तो इसको थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा ना, बाइनोमियल एक्सप्रेशन जैसा बनाए तो, तो ये बताइए थोड़ा सा अगर करें तो x plus one, इसको अगर x पर पावर एक बटा थ्री प्लस वन, x पर पावर एक बटा थ्री प्लस वन, x पर पावर दो बटा तीन, एक बटा तीन plus one, x minus one, root x common ले लें या x पर पावर एक बटा दो इससे कॉमन ले लिया जाए तो x पर पावर एक बटा दो माइनस एक बचेगा। तो ये बताओ ये और ये कट ना जाएगा, क्योंकि क्या फार्मूला होता है, a cube plus b cube बराबर a plus b a square minus a b plus b square ही ना। तो ए वाला काम इसके लिए कौन कर रहा है, x पर पावर एक बटा तीन, बी वाला काम एक, तो a plus b a square minus a b plus b square वाला काम कर रहा हमारा काम खत्म।
और इसकी बात करती है क्या आ जाएगा, x पर पावर एक बटा तीन प्लस एक और minus root x plus one upon root x आ जाएगा, होल पावर कितना दस, यानी कि कितना हो जाएगा x पर पावर एक बटा तीन, ये वन और वन तो कट जाएगा, सॉरी हाँ x plus root x plus one upon root x, एक एक तो कट जाएगा हमारा, बचेगा x पर पावर माइनस एक बटा दो पर पावर दस। अब हम आसानी से, अब तो बाइनोमियल एक्सप्रेशन आ गया, अब आसानी से हो गया, अब हमारा क्या हो जाएगा आसानी, सब कोई कंफ्यूजन ही नहीं है हमारा। तो x पर पावर एक बटा तीन माइनस x पर पावर माइनस दस लिखना चाहें तो टेन सी आर, x पर power ten minus r by three और x पर पावर माइनस एक बटा दो पर पावर, या जो ट्रिक बताया उससे भी कर सकते हैं, ten minus r by three minus r by two, independent कह रहा, तो इसको क्या कर देंगे जीरो के बराबर, तो ten minus r by three r by two, r का मान कितना आ जाएगा चार, आर का मान कितना चार, तो आंसर कितना ten C four, ten C four का वैल्यू कितना दो सौ दस, टेन सी फोर का वैल्यू कितना होता है दो सौ दस होता है। कौन सा हो गया दो सौ दस, option number C, option number C आएगा, दो सौ दस आएगा हमारा। क्लियर है। अब इसमें लंबा चौड़ा डायरेक्ट अगर हम पावर लगाने लगेंगे तो, तो बर्बाद हो जाएंगे, कहां तक हम हटाएंगे मेरे भाई, प्लस माइनस वाला जब तक कुछ जुगाड़ करेंगे नहीं तब तक होगा नहीं। क्लियर है, समझे सब लोग, या कोई दिक्कत है जल्दी से एक बार बताएं, जल्दी से एक बार बताया जाए, समझ गए सब लोग या मैं यहीं तक समस्या, इसके बाद तो फिर आसान है, इसके बाद तो फिर झंडू बाम टाइप का ही नॉर्मल ही क्वेश्चन है हमारा, बस यहाँ इसको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा, हर जगह तुरंत एकदम मजदूरी नहीं करने लगते हैं। अब ये सवाल देख के ही लग रहा है कुछ ना कुछ तो इसमें जुगाड़ लगाना पड़ेगा, डायरेक्ट नहीं होगा, डायरेक्ट करने जाएंगे तो फंस जाएंगे हम एकदम। जल्दी से बताइए क्लियर है सबका या कोई डाउट है, जल्दी से बताया जाए तो फिर आगे चलें। दो सौ, हाँ वी एल मौर्य जी सही हैं, सचिन यादव जी भी बताए थे, प्रवेश जी बताए थे, वैभव यादव एकदम सही, एकदम सही, <clears throat> एकदम सही।
बाकी बैचेज अन्य राज्यों के भी चल रहे हैं आपके, चंडीगढ़, उड़ीसा, हरियाणा, दिल्ली, बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड, ठीक। तो उसके लिए भी आप चाहें छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बिरानवे सैंतीस पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं। चलिए, ये भी आपका पूछा हुआ सवाल है, y बराबर root x, two y minus x plus three is equal to zero तथा x अक्ष से घिरे उस क्षेत्र जो प्रथम चतुर्थांश में स्थित हो का वर्ग इकाई में क्षेत्रफल क्या है। वर्ग इकाई में क्षेत्रफल क्या है ये पूछ रहा है, ठीक। मतलब area bounded by curve y is equal to root x, two y minus x plus three is equal to zero and x axis in first quadrant. केवल फर्स्ट क्वाड्रेंट में बताना है। x अक्ष है, y बराबर रूट एक्स है, दूसरा two y minus x plus तीन बराबर जीरो है हमारा। जल्दी से बताएं क्या होगा। संजय जी दसवें का डी, अरे बाप, इतना तेज। वी एल मौर्य जी ए बता रहे हैं, संजय सेठी जी डी बता रहे हैं, महेंद्र सिंह जी डी बता रहे हैं, डी नहीं ए होई भाई। फर्स्ट क्वाड्रेंट कह रहा है तो y बराबर रूट एक्स का ग्राफ कैसे, ये हमारा हो गया y is equal to root x का ग्राफ। इसका जब लाइन का ग्राफ कैसे बनाते हैं, एक बार x zero रख करके y निकालते हैं, y zero रख करके x, तो इसमें x बराबर जीरो करेंगे तो y का मान माइनस तीन बटे दो और y zero करेंगे तो x का मान तीन, तो ये लाइन जो बन जाएगा हमारा ये बन जाएगा माइनस तीन बटा दो और तीन। फर्स्ट क्वाड्रेंट में कह रहा, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में यही पार्ट तो है, ये एरिया हमें बताना, ये एरिया हमें बताना है। तो ये एरिया बताएंगे तो कैसे, यहां से पहले ये इंटरसेक्शन पॉइंट निकालने, तो y बराबर रूट एक्स, तो क्या मिल जाएगा two root x minus x plus तीन बराबर जीरो, तो टू रूट एक्स बराबर x minus तीन, फोर एक्स बराबर x square minus six x plus नौ, तो x square minus ten x plus nine बराबर जीरो, तो x का मान एक और नौ, x का मान एक और नौ आएगा। तो एक तो तीन के आगे होगा नहीं, मतलब ये वाला पॉइंट कितना हो गया, नौ हो गया। अब इस पॉइंट की बात करें तो x तो नाइन, तो y कितना थ्री हो गया हमारा, तो एरिया जो आएगा वो कितना, जीरो से nine root x d x और माइनस इस ट्रेंगल का एरिया माइनस कर दें तो एक बटा दो, ये नौ है ये तीन है तो ये छः आ जाएगा ना, छः गुना तीन हमारा, छः गुना तीन। अब रूट एक्स का जब इंटीग्रेशन करेंगे तो रूट एक्स का इंटीग्रेशन जीरो से नाइन एक्स पर पावर तीन बटा दो, तीन बटा दो, जीरो से नौ, यानी दो बटा दो, नौ पर पावर तीन बटा दो, दो बटे तीन, कितना तीन तीन सत्ताईस, यानी कितना अट्ठारह, कितना आ गया ये अट्ठारह हमारा। तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा अट्ठारह आ गया, ये हमारा नौ हो गया, तो फाइनल आंसर कितना आएगा, नाइन आएगा। केवल फर्स्ट क्वाड्रेंट ही कह रहा था, इस बात का भी ध्यान देना। <coughs> तो आंसर कितना, नाइन। क्लियर है? आ, रूट ने हाँ ये लगा सकते हैं, इसको पहले बदल लेते वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स वाले में, लेकिन वो है नहीं, उसमें थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कौन सा लेना है कौन सा नहीं लेना है। तो ऊपर वाला पार्ट खाली लेना था, eight a square by m cube वाला भी हो जाएगा, लेकिन इसको थोड़ा सा स्क्वायर कर लेते तब y square four a x वाला फॉर्म नहीं था, उससे भी कर सकते थे, लेकिन भूलना नहीं है कि हमने स्क्वायर करके किया है। सर हमें आपसे बात कुछ स्पेशल कांटेक्ट के लिए कोई उपाय, स्पेशल कांटेक्ट देना मना भाई, हम भी नौकरी करते हैं ना, स्पेशल नंबर हम नहीं दे सकते हैं ना भाई, अभी क्लास के बाद तुरंत इसी नंबर पे कर लीजिएगा। चलिए दस कदम की कहानी खत्म, दस को उम्मीद कर धीरे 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 आराम से, और जैसे ही एग्जाम डेट आएगा तो इसको गति को थोड़ा सा बढ़ाया जाएगा, गति को थोड़ा सा बढ़ाया जाएगा। चलिए तो इसके लिए आपको क्या है भाई, कल भी क्लास यूट्यूब पे रहेगी छह बजे से, कल जो क्लास रहेगी छह से आठ रहेगी, प्रैक्टिस ही, वो तो हर सैटरडे को चलता है, ठीक है, हर सैटरडे को चलता है। बैच ज्वाइन कर लीजिए ना, बैच ज्वाइन करने के बाद भी मेरा पर्सनल नंबर ना मिलेगा, बैच ज्वाइन, हाँ बाकी उपलब्ध हम हर जगह हैं, उपलब्ध हम हर जगह हैं, लेकिन नियमता मैं नहीं दे सकता हूं, चाहे बैच ज्वाइन कर लीजिए चाहे मत कीजिए आप, ठीक। कौन बोल रहे हैं? सचिन यादव जी। हाँ बात करने के लिए उपलब्ध हैं। चलिए जय, लेकिन खोजने से क्या नहीं मिलता है, इसलिए सचिन यादव जी हाँ सुन रहे हैं कि सचिन यादव जी को पता है। चलिए जय हिंद जय भारत, कल छह बजे हम लोग मिलते हैं।